हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संगीता और Home Baker चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक, बहुत ही गुणकारी अचार। इस अचार को मैंने अदरक और नींबू के साथ तैयार किया है। यहाँ मैंने 100 ग्राम अदरक लिए, जिसे पहले ही धो के अच्छे से पोंछ लिया, सुखा लिया है और दो नींबू लिए हैं। तो चलिए हम अचार बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले अदरक को अच्छे से छीलेंगे। इसके छिलकों को बिल्कुल अलग हटा देना है। इन छिलकों को दोस्तों आपको फेंकना नहीं है, इन्हें सुखा के आप पाउडर बना के किसी भी सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं या फिर चाय के शौकीन हैं तो उसमें भी आप इन छिलकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये अचार खाने में जितना टेस्टी उतना ही स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभप्रद है। इससे वात रोग दूर होता है, अपच की शिकायत हो वो दूर होती है, कैल्शियम से भरपूर, डायबिटीज़ में काम आने वाला बहुत ही गुणकारी, बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक ये अचार है और बनाने में भी बहुत आसान है, बहुत झटपट बन जाता है। इस अचार को आप दो दिन यूज़ करिए या हफ्ते भर, ये आसानी से यूज़ होने वाला अचार है। यहाँ मैंने सारी अदरक को अपने अच्छे से छील लिया और अब इन्हें हम इसके पतले पतले पीसेस करेंगे। यहाँ मैंने थोड़ा पकी हुई अदरक का यूज़ करा है, जिससे कि हमारा अचार ख़राब ना हो। दोस्तों, आप लोगों को अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए, जिससे मेरी नेक्स्ट रेसिपी की आपको जानकारी मिल सके। यहाँ देखिए, मैं इसी प्रकार से सारे अदरक के अपने स्लाइसेस कर लूँगी, जैसा कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। ये इस तरह से करने से क्या होगा कि हम यूज़ करने में हमें ये आसानी रहेगी इतने पतले पीसेस को। यहाँ मैं नींबू को कट कर लूँगी और नींबू को कट करने के बाद हम अपने सारे जितने अदरक के पीसेस हैं इनको एक जार में इकट्ठा कर लेंगे, डाल लेंगे, जिससे कि हम जब इसमें नींबू का रस डालें तो ये आसानी से उसमें मिक्स हो जाए। ये देखिए, सारे हमने पीसेस कट करे थे जो कि हम इसमें डाल दे रहे हैं और अब हम नींबू का रस इसके ऊपर डालेंगे। तो रस डालने के लिए हम इसको या तो आप नींबू निचोड़ने वाले से डाल लीजिए या छलनी के ऊपर रख के नींबू को निचोड़िए, जिससे कि इसके बीज और रेशे हट जाएं और रस हमारा अच्छे से अदरक में मिक्स हो जाए।
या आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल सकते हैं। और अब हम इन सबको डाल के अच्छे से इसे शेक करेंगे। नींबू का रस और नमक डालने के बाद आप देखिए हमारे अचार का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, हल्का पिंक कलर आ जाएगा, देखने में भी बहुत टेस्टी और खाने में भी बहुत अच्छा है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं हम अपनी नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।